फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F15 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की वाईफाई की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के वाईफाई की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले फ़ोन को है ना एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, फ़ोन में आपका ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको इस सिस्टम ऐप पे टैप करना है। टैप करेंगे ना तो आपका ये इस वाले पेज में आपको जो है ना नीचे आना है, ठीक है ना। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ना एम से ना एक ऑप्शन मिलेगा मेटा सर्विस, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तो ये वाला ऑप्शन मिलता है मेटा सर्विस, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड है स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करेंगे तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब आपको बैक पेज पे जाना है, ठीक है। अब इसके भी बैक पेज पे जाना है। आपने जो मेटा सर्विस सेलेक्ट किया था ना, इसी पेज में सबसे ऊपर आना है, ठीक है ना। सबसे ऊपर आएंगे तो आपको ना एक ऑप्शन मिलेगा एंड्रॉइड सिस्टम, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। तो आपको जो है ये वाला ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे भी सिलेक्ट करना है। इसके अंदर भी आपको नीचे स्टोरेज पे टैप करना है। यहाँ पर भी आपको एक से क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पर ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।